ओम् सान्ति सान्तीर अर्थ आजी समस्तां कुजण जहते विले किये सरीर त्याग करे से ते विले समस्ते कुहंती हे परमात्मा तांका आत्मा कुण सान्ति दियो त्यानु जानतरे 2 जानतर हैु सान्तिर दाता सान्तिर सागर परमात्मा अटन्ती एहा समस्ते जानन्ती किन्तु एहार अनुभुती केतेकं का पाखरी अची सान्तिर ज्यान समस्तां का पाखरी थिले सुधा एहा गुटिये सर्पतम गुण एवं सक्ती कौन एहा कही जानन्ती के पिती जाई थिवा सेह समय जेते बेले थिला एश्रुस्टिरे सुखसांतिर सम्पुर्ण सम्राज्य। किन्तु आजी घरे घरे मानसिक दुस्चिन्ता एबंग असांति। जहार सिकार आजी सम्पुर्ण मानव जाति। फलस्वरुप रूत्र गठारु नेई अनेक नुवानुआ रोगरे सेह जी आक्रांत। डाक्तरंक कहिवानुशारे बयानवे प्रतिशद रोगर मुलकारन, मानसिक दुस्चिन्ता एबंग असांति। जिये जानम देईची अनिद्रा, सक्ति हिनता, दुर्ग घटना का अंगाल इत्या दिम। धर्मर अंधा पुटुली एबंग रुढिवाद कुनेई धर्म जुद्धर बजारमध्यां बेश गरम होई उठीची। इतिहास कुए, आजी पर जन्त होई थिवा धर्म जुद्ध मध्यारू अठस्तरी प्रतिचद जुद्ध धर्म नामर होई जी। अताए धर्म एबंग राज्यर लालसा असांतिकु बढ़ाईबार मुख्य कारन। सस्य स्यामलरे परिपुर्ण थिवा एही प्रुथिवी एवे मरुडी, दर्दाम, अन्या अत्याचार अतिवृधिर समुखिन होई जी। हतास एबंग निरास मानवा गरे गोटिय सहजपन्था आत्म हत्या। विज्यान गोटिय पाखरे मानव जाति पाई बरदान सिद्ध होई तिवा बेले अन्या पाखरे पालोटिछी अभिशाव। तेनु परमानु जुद्धर विकराल रूप तान्डाव नुर्त्य करू थिला बेले सुखा सान्ती एबंग फ्रतंत्रतार कोमलनिता कन संभव। अतह दुखा असान्ती रा मुलकारण एबंग लख्यान समस्तांगो जनातिले सुधा यहार निभारण रा मार्ग जनानाई। किछी समय मनको एकागर करी भाविले देखी प्रकुर्तरे सुखा सान्ती रा दाता किये। असान्त मय दुनियारे मनको छुई जाओ थिवा सान्ती रा मुर्दु मलाय की आनी परिवा। बधह हुए सान्ती रा गविरा अनुभुति पाईं प्राय समस्ता मनुष्य जाति इस्वरांको पुजार्चना करे। एबंग सान्ती प्राफ्ति रा असार रखे। जेते बेले काहर मुर्द्की हुए सेते बेले मध्य सान्ती प्राफ्थना करा जाए। सुख सान्ती मय दुनिया गडिवा जादू बकलपनान हुए। इस्वर्य ज्ञान एबंग सहज राज्योग आधाररे परमात्मा ही दुख असान्ती रा मुलकारन मनोविकाररू मुक्ति देए थान्दी। पंचविकाररे पडि धुली सात होई थिवा कांगाल नर्कमय दुनिया कुँ स्वर्गरे परिनत करन्दी। अबगुनारे भरा कंटकित आत्मा मनंकु दिव्य गुना भरा मनमुक्ध कर फुलापरी गडि दुलत्य। शरीर एबंग मनरुपक मलीन बस्त्रकु परमात्मा धुबाहई स्वत्छव सुन्दर करन्दी। आत्मा दिने सुना भली जाजुल्य मान सम्पुन सतप्रधान तिला। किन्तु आजी पांच विकार रुपक मोयला मेशी से विक्रुत हुई जेजी। एवे परमात्मा निजे अवत्रन होई आत्मा मनंकु पूनि धरे दिव्य गुनारे सजाओ चन्दी। गरीबकु धनी एवं कांगालकु राजपद देव चन्दी। किन्तु प्रस्णा उठेजे एवे शान्ती एवं सुखर अनुभुती किये करे। अनुभव करिया बाला किये। एवे पांच तत्वर सरीर ना ता भीतरे विद्यमान अन्यकेम अभिनाशी सत्त। प्रुथिवी, जल, बायू, अग्नी, एवं वाकास, एही पंच तत्व कु समस्ते जानांदी। किन्तु चंद्र, सुर्जय, तारागणंक ठारू उपरे जे अखन्ड जोती महतत्त्व रहीची, जहाकु सांती धाम, परमधाम कुआ जये। एहा प्रया समस्तंको अजणा। एठारे आत्मा, सरीर ठारू अलगा होई, मुक्त अवस्तारे रहुती बारू, एहाकु मुक्ती धाम मद्यांको आजये। आमे समस्त आत्मामाने एविशाल सुरुष्टिरंग मन्च उपरकु अभिनाय करिया पाइँ समय अनुषारे ओलाया सुझे। सान्ति धाम प्रकुर्तरे आमा समस्तंकर मुलगर। जदी एही कथा आमे समस्ते हृुदेंगम करिपरिवा, ताहाहले पसुधहिवा कुटुम्बकंगर भावना कुट्ये नुतन मानव समाजको जन्मदेपरिवा। गुरुह जुद्ध वो अंतर्राष्ट्रिय जुद्धर सम्भावना कुट समाप्त करिये वा। तत्सहित शारा विश्वरे सान्तिर पुनस्थापना होई परिवा। जे परी विद्योत एक सक्ती जहार प्रयोग करी आमे आलोक एबं आहुरी अनेक प्रकार कार्जय सम्प अनुभुति एही सान्तिर सक्ती आमर अंग अंग को सितल करे दिये आमकु चिरंतन सुख सान्ति आनंद आधिर अनुभुति कराए। जहा द्वारा जीबनरे सर बांगे न उर्नति हेवा संगे संगे आत्मा संपुर्णता को प्राप्त करे। जदियो देहर धर्म अनेक किन्तु समस्त मानवात्मांकर स्वधर्म सान्ति तेनु विश्वकल्यान आमर स्वकर्म हेवा दर्कार। संसारे रथिवा पाप भरा अनेक प्रकारर माया जालक बलरू निजगु कमल पुस्पत्रिल्या अलगा रखी पवित्र जीबन जापन करीवा ही आमर स्वकर्लक्यान। मुँ आत्मा सरीर दुई भ्रुकोटी मध्यरे निबास करें। मुँ शरीर नुए गोटे चैतन सक्ति आत्मा। एही भाबनारे रही कर्म कले प्रकृत सान्तिर अनुभूती हुए। सरीर जह मून है एही अभिमानेरे रही कर्ुथिवा कर्म दुख्ध दीए एवं आत्मस्वरुपरे रही करुथिवा कर्म सुख सान्ति प्रदान करे। लख्य अनुसारे लख्यना स्वतवासी थाए। जहाकु धारण करीपारिले चिरन्तन सांती र अनुभुती सहजुए। मन एही सरीर र अंगन में। किन्तु मन बुद्धी एबं संस्कार आत्मार सुक्मांग। तेनु सांती आत्मा अनुभव करे। जे परी पानी र स्वभाविका गुण गतिशिल एबं समतल रहिवा। सुर्ज र स्वभाव प्रकास देवा। पहाडपरबत र गुण स्थीर औकम्भीर। चंद्र र गुण सितलत। ठीक सही परी मन र वास्तविक प्रक्रिया सांती। अतयव मन र अही वास्तविक प्रक्रिया अनुशारे जदी आमे कर्म करी चलिवा। ताहा हेले निश्चय रूपे आमे सांती सक्तिर अधिकारी हुई परिपरिवा। परमात्नाकु अंती, सांती, आपणंकर गलार हारसत्रुष, एही उपहारकु सिवकार कर। मनकु नमारी, सुधारिवापाई चेश्टा कर। आधि, व्याधि, एब उपाधिरे भरा एही सुरुष्टी, जेउंतीरे अनेक प्रकारर सक्ति भरी रहीची। सेतिमध्यरु, ज्यान, गुण, एबं सक्तिरुपक आध्यात्मिक सक्तिर, विशेश महत्तो रहीची। आजीर मानाव पाखरे, ज्यान भरी रहीतिले सुधा, अभाव रहीची सक्तिर। जहा की असांतिर मुलकारन। तिगहरा मानाव समाजा गरे, गुटे चीरंतन प्रस्ण। धर्मरु सांतियासे, न सांतिरु धर्म। यहार उत्तर केबल सांतिर अनुभुतिरे ही होई थाए। जे परी आलोक सिखा अंधकार को समाप्त करी दिये, ठीक सही परी सांतिर प्रकम्पन, निजकु एबं बायुमंडलकु सुध्ध करी दिये। समस्त प्रकारर भौतिक सक्तिकु सहजरे नियंत्रण करी परे। सांति, सांतिर सागर परमात्मांकर सक्ति होई थिवारू यहार सर्वत्च। पापकर्मही, दुख उव सांतिर मुलकारण। तेवे विचार करीवा दरकार जे, आमें पापकर्मरू की परी मुक्त होई परि पवित्रतार एही अवलोकिक अभा आजी सारा विश्व कुदरकार। जहा कि विश्व परिवर्तन पाई नेत्रुत्वर प्रकुर्त मार्ग प्रदर्शन कराईब। जीवन, जन्मरु मृत्यु पर जन्त गोटिय लंबा जात्र। एही पथरे रहीची कर्मर व्यवसाय। उत्तम जीवन जापन करीवा मध्य कोटिय कला। एथिरे निपुणा नहेबा कारणरू अनेके नेजे दुख्षी होई अन्यकु दुख दे धान्ति। कर्म, अकर्म, एबं विकर्मर ज्यान, स्वेंग परमात्मा वेदेव चन्ति। श्रेष्ट कर्म द्वारा सबुदिन पाईं सुखव सान्ति मिली परीव। एबं असांतो है करूथिवा कर्मर परिनाम, प्रारंभ, मध्य, एबं अन्त तुखदाई होई। जे परी मन्जी सही परीगच। एही जुक्ति अनुसारे सान्तो है करूथिवा समस्त कर्मर फळ निश्चय रूपे सुखदाई होई थाई। प्रति सोधर भावना कु त्याग करी निजकु बदले बार सामर्थ्यकु दारन कले जीवनरे अध्भूत परिवर्त नास्ताई। भोगी जीवनर परिणाम अत्यांत दुखदै। जीवनरे भोग विल्यास कु त्याग देई राज जगर अभ्यास निहात्य आवस्यक। परमात्मांक स्मुतिरे रही कर्म व्यवाहार करी परिले मनुस्य मानसिक दुष्चिन्तार मुक्त रही परिव। एवं तार कर्म कुषलता बढ़िव। नमन्यता कारणरू निर्मल सुनाकू मनमुतापक गडियुए। नम्रता गुणिजन मानंकर स्रुणगार। सेथिपाईं सेमान इस्वरंकर अत्तिनी जर। नम्रतार गुण जीवनरे सुखसांति आनि दिय। मनर मलिनता जीवनरे परिवर्तन आनिवार मुलसत्तु। जहाकू राजजग द्वारा पिनास करियेव। परमात्मांक सह मनव बुद्धिर संजोगरू उत्पर्न जोगागनी द्वारा पुरुना संसकार, स्वभाव, सम्मंधरे परिवर्तन आसिताए। अन्यर परिवर्तन आरे सुखसांती प्राप्ति र आसा जाडी निजकू बदलाय बातरकार। राजजग आधारारे आमे सांती र सागर परमात्मांकर सानिध्य प्राप्त करिवरिवा। ताहस ह सुखसांती एबं आनंदर अनुभुति करिवर। नबाव प्रभुत्त द्वारा सासन करे। परिवर्त नर डाकरा भावी श्युकार करीवा एही आभान अर सुभमुर्त कुँ हात छड़ा करीदेवा उचीत में। समस्ते कुहंती जे अपकारीर मध्या उपकार करीवा दरकार। किन्तु केते जन एही सत्यकु श्युकार करीवा। तेनों आसन थरे निर्मल मनरे भावन तुझे मते वदलिवाक है। मोर परिवर्तन अरे विश्यु परिवर्तन होई परिवा। सुरुष्टी उपरे घटी जाई थिवा अनेक प्रकार अंदोलनकु आमे अनुभब करीचे। समाजरे सुखसांतीर प्रतिष्ठा जहार प्रधान लख्य थिला। एही प्रकार क्रांती द्वारा भावती का सुखसुविता बड़ी ची निश्चे। किन्तु अंतरी का सुखसांती बड़ी नाई। तेनु एबे आवश्यक रहीची एक एपरिक्रांती जेकी आम समस्त आत्मांकर मनकामना जन्म जन्मांतर पाई पुर्ण करीपरी। आमे समस्ते के बल सरीरों है। जने जने अभिनाशी आत्मा एबं परमात्माकर संता। एही भावनारे परस्पर कुदेखिव। जहाद्वारा भाई भाईर संपर्क बुद्धि पाईवासह इस्वरिय परिवारर अनगुति है। परस्पर भितरे थिवा मतभेद जगडा सत्रुतार समाप्ति हुई परिव। राज जग आजी समाज भितरे एही नुतन अध्यात्मिक करांति आणि देछे। जहाद्वारा एक धर्म एक जातिर नवनेर्मान वही परिव। तेनु एही प्रकारर अउलोकिक अंदलनकु बुजिवादर्कार। दान पुर्ण्यर प्रभाव, परिणाम, एबं प्राप्ति ख्योनस्ताई। भोकिलाकु और नदान कले किछी ख्योन पाईं ख्युदा मेंटी जाए। बस्त्र दानमध्य अल्पसमय पाई। किन्तु एहार आवश्यकता दिर्गस्ताई। ताहा हेले जीरन तन प्राप्ति पाईं कौन दान देवा। धर्न पुष्टक किलनी पारे, किन्तु बोधत्वन में। खाद्य किलनी पारे, किन्तु बाचन सक्तिन में। सेजक्रनी पारे, किन्तु निदन में। प्रासाद किलनी पारे, किन्तु गरन में। अवसदक निपारे, किन्तु स्वास्त्य नुए। दुनियारे एमिती अनेक अच्छंती, जेव मने धन संपद वो सारीरिक संदर्जर अधिकारी, किन्तु दुखी वो असांत। भौती का ख्यनस्थाई धन संपद सांती देई परु नैं। तेनु समस्ते अभिनासी सुखसान्तिर वहकारी, तेवे सेमान कु काण दान देवा। रोग शुक इत्यादी मनुष्य करितिवा पाप कर्मर फड़। ये थिरू मुक्ति देवार सक्ति अन्य कणशी दानरे नाई। सेमानंकु अभिनाशी सुखसांती दान करिवाही सर्वस्रेष्ट दान। सांतिर भासा उव अनुभुती एकदम अलुगा। एहा कुबुजी अनुभव करिवा पाई अभ्यास आवशक। सांतिर भासा अन्य कुबुजाई पारिवाही सर्वस्रेष्ट बिद्यादान। कुहाजाय सुरुष्टी एक रंगमन्च। जहा आमर घरनु है। एहा एक जात्रिनी वास। तेनु घरकु फेरिजिवा कुएव। संध्या समयरे घरकु फेरिजिवार मानसिक संकेत सबु प्राणिकर सहजात प्रभृति। दिन परे राती एवं राती परे दिन। एही पुनराबर्तन सुरुष्टिर अनाधिन्यम। यहा विशाल सुरुष्टि चक्र। गोर्णन परिवर्तन ओचलन जीवनर बास्तविक प्रक्रिया। समय चक्र अनाधि ओभिनासि। स्वास्तिका जाहर प्रतिक। सांती प्राप्त करिवा समस्तंकर मुलगुन ओइच्छा। कारण आमे समस्ते सांती धामर निवासि। एठाकु अभिनाय करिवाक। आसे छे। एबे क्लांत होई गलेनी। नाटकर सेस अंख सरीवाकु जाऊची। काल चक्र घरकु फेरीजिवार संकेत देऊची। केची समय परे पुनास्च एईश्वार निम सुखसांती दुनियार आरम हैवा। पूनी अनादी नाटकर प्रथम अंक पुनाराब्रुति हैवा। एई देखा। सुरुष्टी चक्र रूपा का घडिरे केत्रा बाजी छी। परमात्मा को हुचांती देहकु एवं देहर समस्त सम्मंदक को बुली मोते मनेबुका। आसुतिवा सांतीर दुनियार छबी मानुस पटलरी आंक। केबला गोटिय महमंत्र खुशा। मोते सांतीतुत हुई समस्तन कु सांतीर दाना करीवाकु है। कु सांतीर दाना करीवाकु है।